नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, नवोदय विद्यालय के द्वारा प्रतिवर्ष कक्षा छः में प्रवेश के लिए ये लोग आवेदन पत्र मांगते हैं। तो देखिए 2020 के लिए जो ये आपका कक्षा छः में प्रवेश होगा तो उनके लिए इन्होंने आवेदन फिर से निकाल दिए गए हैं और इन्होंने जो नोटिफिकेशन जारी किया है वो 1 जुलाई 2019 को जारी कर दिया है नोटिफिकेशन, और इन्होंने अपने साइट पर डाल दिया है। और जो इनकी जो कक्षा छः के लिए इन्होंने आवेदन मांगे गए हैं नवोदय विद्यालय की ओर से, तो उनका रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो चुका है और वो भी आवेदन फुलफिल करे जा रहे हैं। तो देखिए, आप मेरी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो उसमें मैं आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि आपको कैसे फॉर्म भरना है, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, उसका जो आपका कक्षा छः के लिए प्रवेश परीक्षा करवाता है ये नवोदय विद्यालय समिति, तो उसकी परीक्षा की डेट्स, उसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, तो पूरी जानकारी मैं अपनी इस वीडियो पे दूंगा। तो मेरी इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम इस पर इंपॉर्टेंट जो पार्ट है उसी में जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको जो इन्होंने स्टेट वाइज जो वैकेंसीज होती हैं कि किस स्कूल में कितनी वैकेंसीज हैं कि और किस राज्य में कितने स्कूल हैं आपके नवोदय विद्यालय के, तो इन्होंने ये पूरा इन्होंने दे रखा, चार्ट दे रखा है। बेसिकली मैं उत्तराखंड से हूँ तो मैं आपको यहाँ पे उत्तराखंड की सीटें डिफाइन कर देता हूँ। देखिए, उत्तराखंड में तेरह नवोदय विद्यालय हैं और उत्तर प्रदेश में आपके सेवेंटी फाइव प्लस वन सीटें हैं, तेलंगाना में नौ, त्रिपुरा में आठ, वैसे वेस्ट बंगाल में आपकी जो सीटों की संख्या है वो आपकी है उन्नीस प्लस वन। ठीक है, तो वैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप जितने भी स्टेट्स हैं आपके और जितने भी आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इसमें सभी में आपका इन्होंने पूरे दे रखा है कि आपका नवोदय जो विद्यालय है वो कितने नवोदय विद्यालय है आपके स्टेट में। ठीक है, तो उसके बाद आप बात कर लेते हैं इसके जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो है। तो देखिए, इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इन्होंने दे रखा है कि इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए जो टेस्ट कराया जाता है वो कब कराया जाएगा और वो डेट क्या होगी। ठीक है, तो इन्होंने देख रखा, देख लीजिए, इसमें लिखा है कि J N V selection test जो आपका एडमिशन क्लास सिक्स के लिए होता है तो वो एकेडमिक ईयर टू ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी वन के लिए किया गया, यानी 2020 से 2021 के में आपका छः का प्रवेश होगा, तो उसके लिए इन्होंने ये दे रखा है। तो सबसे पहले देखिए, इसके जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं भरने, तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें टू फेज़ में एग्ज़ाम होता है। तो पहले फेज़ में जिन राज्यों का एग्ज़ाम होता है वो यहाँ पे पूरा डिफाइन किया हुआ है, जिसमें आपका आंध्र प्रदेश, असम, अरुणाचल प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, चंबा जिसमें एक्सपेक्ट एक्सेप्ट कर दिया जाता है चंबा, और इसके बाद यहाँ पे पूरा दे रखा है तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो ये सारे इस आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसका जो फर्स्ट फेज़ का एग्ज़ाम होगा वो हो जाएगा आपका सैटरडे के दिन 11 जनवरी 2020 को, जिसकी टाइमिंग आपके साढ़े ग्यारह बजे से होगी। ठीक है, उसके बाद आपका देख लीजिए जो सेकंड फेज़ में एग्ज़ाम जिन राज्यों का होगा वो भी बता देता हूँ।
देखिए जो, जो सेकंड फेज़ में एग्ज़ाम होगा वो ग्यारह अप्रैल को कंडक्ट कराया जाएगा, उस दिन भी शनिवार है, ठीक है। उसमें देखिए आपका यहाँ पे मिज़ोरम, नागालैंड, सिक्किम, उत्तराखंड, तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी आपकी। तो ये आपका सेकंड, इसमें पूरे डिस्ट्रिक्ट सॉरी पूरे राज्य दे रखे हैं, तो आप इनमें से देख लीजिएगा किस राज्य में आपका, किस फेज़ में आपका राज्य पड़ रहा है और उस फेज़ में आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए लीजिए जो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है आपकी नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा जो इन्होंने दी गई है, the last date of to submit online application is 15 September 2019। देखिए 15 सितंबर को आपका लास्ट डेट है इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने की। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। देखिए नवोदय विद्यालय जो एक आपको पता है एक जाना माना विद्यालय है, ये समिति है, यहाँ से बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, आपको ये भी सब पता होगा और बहुत अच्छे फ़ायदे भी हैं यहाँ के और आगे तक इसके फ़ायदे मिलते रहते हैं, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए जो आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना है, सिलेक्शन टेस्ट, हाँ कैसे आपको अप्लाई करना है ये भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे जाना है W W W dot Navodaya dot G O V dot in पे आपको यहाँ पे विजिट करना है अपने साइट पे, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ ये भी बता दूं कि आप ये उसमें मत रहिएगा कि आपका जो फॉर्म है सी एस सी सेंटर से भरे जाएंगे या वो सी एस सी सेंटर से ही होगा इसका जो भी प्रोसेस है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप चाहें तो अपने मोबाइल फ़ोन्स पे, अपने लैपटॉप्स पे, अपने डेस्कटॉप पे, तो आप किसी भी तरीके से आप अपना ये ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो देखिए जो इसकी साइट मैंने बता दी W W W dot Navodaya dot G O V dot in पे जाके आप इसमें, इसमें विजिट कर सकते हैं और उसके बाद अपना फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। और इसके बाद इन्होंने एक और साइट दे रखी है, देखिए यहाँ पे W W dot N V S admissions class six dot in पे जाके भी आप यहाँ पे अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो देखिए फॉर्म फिलअप करने के बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ जाती है कि आपके पास क्लास पाँच का इसमें जो आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपके पास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको इसमें डॉक्यूमेंट अपडेट करना है, उसमें अपलोड करना है, तो इसको आप अध्ययनरत प्रमाण पत्र भी कह सकते हैं, जिसमें स्कूल द्वारा यह वेरीफाई किया जाता है कि जिस भी बच्चे का इसमें ऑनलाइन फॉर्म भरे हो उसका नाम, उसमें फादर्स का नाम, उसकी डेट ऑफ बर्थ और उसमें यह भी लिखा जाता है कि वह वर्ष 2019 में कक्षा पाँच का विद्यार्थी है और यहाँ पे अध्ययनरत है। तो उसमें नीचे प्रिंसिपल की मुहर लगती है और वो अपने साइन करते हैं। तो आपको ये भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है जिसका आपको साइज़ होगा यहाँ पे टेन टू हंड्रेड के बी तक आप इसको अपलोड कर सकते हैं, ये के बी का बना सकते हैं। तो नॉर्मली अगर आप फ़ोन से फॉर्म फिलअप करते हैं तो इसको आप क्रॉप कर सकते हैं, क्रॉप करके आप उसका साइज़ चेक कर सकते हैं, टेन से लेकर हंड्रेड के बी तक आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप कहीं से भी भर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आपको डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल और टैबलेट किसी से भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है वो है आपकी एडमिट कार्ड।
तो देखिए जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपके 1 दिसंबर से लेके 1 मार्च तक अवेलेबल रहेंगे आपके इनके साइट पे। तो फेज़ वन और फेज़ सेकंड के लिए, इन दोनों के लिए इन्होंने एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड होगा वो आपको अवेलेबल मिलेगा आपको 1 दिसंबर 2019 से आपको ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपका वो साइट में आपको मिलेंगे आपको 1 मार्च 2020 तक, ठीक है। उसके बाद देखिए result of the selection test. देखिए जो इसका सिलेक्शन टेस्ट का जो Result आता है वो आता है आपका मार्च 2020 से लेके मई 2020 तक आपका इसका Result आ जाता है, जो कि ये जो भी आपने एग्जामिनेशन दिया है उसका Result होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है कि आप ये जो नवोदय विद्यालय का Result आप कहाँ पे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले बात है जवाहर जवाहर नवोदय विद्यालय की जो साइट है वह वहाँ पे चेक कर सकते हैं ऑफिशियल साइट पे। दूसरा आपका डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर की साइट पे चेक कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास वहाँ पे लिस्ट आ जाती है, वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं। और ये जो जिस वेबसाइट पे आप चेक कर, करेंगे तो उसका भी इन्होंने लिंक दे रखा है W W W dot Navodaya dot G O V dot in पर जाके भी आप इसको वहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको एक बता दूं, इसमें कोई भी फीस नहीं पड़ेगी। यहाँ पे किसी ये जो फॉर्म फीस का जो चार्ज होगा वो नील होगा और आपको यहाँ पे कोई भी इसके लिए फ़ीस आपको इसके लिए पे नहीं करनी होगी, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले हु इज़ एलिजिबल, तो इसके लिए कौन-कौन एलिजिबल होगा। तो देखिए सबसे पहले वो बच्चे एलिजिबल होंगे जिनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक पाँच दो हज़ार सात से लेके तीन तीस चार दो हज़ार ग्यारह के बीच में होगी, तो वो बच्चे यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो कैंडिडेट के लिए इन्होंने दे रखा है कि कक्षा पाँच का वो अध्ययनरत होना चाहिए, कक्षा पाँच में पढ़ा हो, और जिसने पिछले बार जो जवाहर नवोदय विद्यालय का जो पेपर है वो दे रखा है वो इस बार फुलफिल नहीं कर सकता, वो उसको फॉर्म को फिल नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है, इसमें जो इम्पोर्टेंट आ जाती है, देखिए जो यहाँ पे आपको फॉर्म जब फॉर्म फिलअप करेंगे, यहाँ पे आपको किस एरिया से आप बिलोंग करते हैं, रूरल से या अर्बन से, ठीक है। अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको वहाँ पे जब आपका एडमिशन हो जाएगा, आपका यहाँ पे आपका बच्चा यहाँ पे टेस्ट क्वालिफाई कर लेता है, तो आपको उस टाइम पे रूरल एरिया का जो आपको सर्टिफिकेट है वो भी आपको यहाँ पर दिखाना पड़ेगा, क्योंकि रिजर्व रहती है रूरल एरिया के लिए, जो जवाहर नवोदय विद्यालय पर सीटें रिजर्व रहती हैं, तो उसके लिए भी आपको इसमें इसका सर्टिफिकेट आपको उसमें अवेलेबल कराना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है यहाँ पे कि आपका जो document to be submit after selection, ठीक है। तो देखिए जो आपको डॉक्यूमेंट सबमिशन सबमिटेड करना पड़ेगा सिलेक्शन के बाद, सबसे पहले आपको प्रूफ देना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ का, जो कि आपके स्कूल से जो भी मार्कशीट होती है उसमें डिफाइन रहता है। अगर उसमें डिफाइन नहीं तो आप स्कूल से लिखवा के ले जाएंगे। और जो दूसरी टर्म एंड कंडीशन है वो Nvs की, जैसे कि सभी डॉक्यूमेंट आपके अगर कास्ट सर्टिफिकेट लगाए तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, पड़ेगा, चाहे आप एससी से बिलोंग करते हैं, एसटी से या ओबीसी से बिलोंग करते होगे तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। अर्बन एरियाज़ का, जैसे क्या रूरल और अर्बन एरियाज़ पे रहता है, अर्बन एरियाज़ के लिए तो नहीं है, लेकिन रूरल एरियाज़ के लिए आपको रूरल एरियाज़ का जो सर्टिफिकेट है वो लगाना पड़ेगा। अगर आप इसमें स्कॉलरशिप भी पाना चाहते हैं तो आपको भी इसमें आय प्रमाण पत्र भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो कुछ डॉक्यूमेंट जो जनरली होते हैं तो वो आपको उसमें लगाने पड़ेंगे। तो देखिए जो सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन है वो जब आपका एडमिट कार्ड शो होगा, जब आप अपना एडमिट कार्ड निकालेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो कहाँ पे है, ठीक है। और ये जो आप एग्जाम एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे वो आप डाउनलोड करेंगे W W W dot Navodaya dot G O V dot in से, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए आपका जो लैंग्वेज में एग्ज़ाम होगा, किस लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो ये भी आपको यहाँ पे डिफाइन कर रखा है। ये देखिए जैसे कि आप, आप अंडमान निकोबार से आप बिलोंग करते हैं तो आप वहाँ पे हिंदी, इंग्लिश, तमिल, उर्दू और बंगाली जो भी लैंग्वेज होती है आप वहाँ पे उन लैंग्वेज में पेपर दे सकते हैं। वैसे ही आपके यहाँ पे सभी स्टेटों के लिए दिखा, दिखाया गया है कि आपको किस लैंग्वेज में आप वहाँ पे एग्ज़ाम दे सकते हैं। मैं आपको उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश का बता देता हूँ। देखिए उत्तराखंड वाले हिंदी, इंग्लिश और उर्दू में दे सकते हैं और उत्तर प्रदेश में हिंदी, इंग्लिश, उर्दू में आप यहाँ पे अपना जो एग्ज़ाम है वो आपको यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे इन लोगों ने आपका सिलेबस दिया गया है, आपका किस सिलेबस में आपका पेपर आएगा। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आती है कि जो आपका ये सेक्शन टेस्ट होगा वो आपका दो घंटे का होगा, चाहे वो फेज़ वन हो फेज़ टू हो। देखिए सबसे पहले साढ़े ग्यारह बजे से साढ़े एक बजे तक आपका यहाँ पे पेपर होगा, दो घंटे का ड्यूरेशन टाइम रहेगा, जिसके आपके तीन सेक्शन होंगे। सबसे पहला आपका मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा, जिसके नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके फोर्टी होंगे, ठीक है, और जो आपके फिफ्टी मार्क्स का होगा, जिसके लिए आपको साठ मिनट दिए जाएंगे। दूसरा आपका जो पेपर होगा आपका वो अर्थमेटिक टेस्ट होगा, जिसके आपके लिए नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे ट्वेंटी और मार्क आपको मिलेंगे उसे ट्वेंटी फाइव, और जो ड्यूरेशन होगा आपका थर्टी मिनट्स का होगा। उसका लैंग्वेज टेस्ट होता है, आपको यहाँ पे लैंग्वेज भरने के लिए दिया जाएगा, चाहे आप हिंदी भी भर सकते हैं, इंग्लिश भी भर सकते हैं। तो उसके लिए आपको इसमें ट्वेंटी नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे आपके ट्वेंटी फाइव मार्क के, और इसको लिए आपको थर्टी मिनट्स दिए जाएंगे। टोटल और टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे टू आवर्स हो जाएगा। टोटल मार्क्स की बात करें तो हंड्रेड मार्क्स होगा, और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो अस्सी क्वेश्चंस होंगे, आपको दो घंटे में आपको इसको करने पड़ेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए जो जब आप अपना पेपर देने जाएंगे उसके लिए इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं। तो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन यही है कि आपको ब्लू और ब्लैक बॉल पेन लेके जानी है, जो आप ओ एम आर सीट पे फिलअप करोगे जिस पेन से, तो ठीक है, या वो ब्लू हो सकती है या ब्लैक हो सकती है। उसके बाद देखिए उसमें आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे ए बी सी डी। तो आपका जो भी ऑप्शन सही होगा आपको ऐसे पूरा उसको फिलअप कर देना है उसको अपनी बॉल पेन से, चाहे वो ब्लू हो या ब्लैक हो। उसके बाद देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि आपको जो पर क्वेश्चन के लिए वन पॉइंट टू मार्क दिया जाएगा। उसके बाद इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो आप चाहें तो उसके पूरे जो आपके 80 क्वेश्चंस होंगे वो आप 80 के 80 क्वेश्चन करके आ सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के बच्चों के लिए, आपके भाई बहनों के लिए जो कक्षा पाँच में पढ़ रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता ही है जो नवोदय विद्यालय समिति है वो बहुत अच्छा आपको एजुकेशन प्रोवाइड करवाती है, वहाँ से बहुत अच्छा स्कोप होता है। तो wish you all the best आप सभी लोगों को, आप सभी लोगों के भाई बहनों को, आप सभी लोगों के बच्चों को Study with Aim की ओर से wish you all the best. धन्यवाद।